ये सभी लोग जो है ना दूल्हे की ताई, चाची, माँ, बुआ वगैरह ये सब लोग बड़े बड़े लोग हैं। तो इनसे जो है ना डांस करवाया जा रहा है क्योंकि ये लोग जो है ना डांस नहीं करते तो ज़बरदस्ती उनको डांस सोनम जो है ना करवा रही है। बड़ा मज़ा मस्ती वाला डांस हुआ है। आप लोगों को रिकॉर्डिंग देते समय आप लोग देख ही रहे होगे, थोड़ी सी आवाज़ जो है ना दबी दबी सी हो गई है मेरी। बस इसके बाद जो है ना हाथों पे बंधे हैं कंगन और शायद मैंने आपको दिखा दिए थे शायद ये, पता नहीं, मैंने फिर से इसको ऐड कर दिया है। और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। आज थोड़ा सा बोलने का ही कुछ रिदम अलग हो गया है। इसके बाद जो है ना यहाँ पर तेल चढ़ाया चढ़ाया जा रहा है। तो तेल जो है ना राशि के हिसाब से निकलते हैं। तो जब विवाह बनता है ना, जब विवाह निकलता है कि किस तारीख पर आपको विवाह करना है तो उस हिसाब से तेल निकलते हैं। तो तेल चढ़ाने का शगुन हमारे यहाँ होता है। भाभी, बहनें जो है ना, ये सभी येलो येलो ड्रेस में जो लड़कियाँ आपको सुंदर सुंदर सी दिख रही हैं, सभी लोग जो है ना तेल चढ़ाएँगी।
डोलियाँ चढ़ गयो तेलो फुंदेलो मागराई दो।
और सबसे लास्ट में जो है ना मैं ही तेल चढ़ाती हूँ। उसके बाद थोड़े से रस्म रिवाज होते हैं, दूल्हे का माथा संवारा जाता है और हल्दी वगैरह लगाई जाती है, बस वही रिक्चार वगैरह यहाँ पर होंगे। इसके बाद हमें तैयार होना है हल्दी के लिए। हल्दी का फंक्शन जो है ना बाहर होने वाला है, मतलब होटल वगैरह में है। तो बस ये घर के निकचार जो है ना पूरे हो गए थे। इसके बाद मैं आ गई थी अपने घर तैयार होने के लिए। यही वाली येलो साड़ी मैं लेकर आई थी जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। अभी घर में इतना ज़्यादा फैला है कि पता नहीं, तैयार होके अजीब ही लगता है। पूरा घर फैला था बहुत बुरी तरह से क्योंकि अभी भी काम चल रहा है। तो ये हो चुकी हूँ मैं, फुल रेडी हो चुकी है। कैसी लग रही हूँ बताना ज़रूर। वैसे अपने आप पे ही मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि मैं अच्छी नहीं लग रही हूँ, फिर आप बताना मुझे कैसी लग रही हूँ। तो बस ये वाली मैंने साड़ी पहन ली है और मैं कर रही हूँ यहाँ पर हेरम का इंतज़ार। हेरम जो है ना बाइक से आने वाला है मुझे लेने। और हाँ जी हाँ बिल्कुल, हेरम जो है ना बाइक चलाने लगा है, उसके पीछे बैठकर जो है ना बड़ा गर्व सा महसूस होता है। हाँ पंडित जी के पीछे तो मैं हमेशा बैठती हूँ, लेकिन बेटे के साथ बैठने का अलग ही कुछ अंदाज है। तो कभी हो सका तो पंडित जी के साथ, पंडित जी से ना वीडियो बनवा लूँगी, क्योंकि जब वो चलाता है ना मेरे मन में थोड़ा सा डर रहता है, तो फिर मैं ज़्यादा वीडियो उसके साथ बनाती नहीं हूँ, क्योंकि वो फिर ना थोड़ा सा रहता है डर, आप सब समझ सकते हैं। और ये है हल्दी का डेकोरेशन। यहाँ पे मैंने ज़्यादा वीडियो बनाई ही नहीं, मतलब किसी की प्राइवेसी को जो है ना आपको नहीं दिखाना चाहिए, तो मैंने कुछ भी यहाँ पर वीडियो नहीं बनाया। और इसके बाद जो है ना मैं हुई हूँ संगीत के लिए तैयार। ये वाला राजस्थान से जो पंडित जी मेरे लिए लहंगा लेकर आए थे वही लहंगा मैंने पहना है। बहुत सालों बाद ये लहंगा मैंने आज पहना है, बहुत अच्छा लगता है ये लेना लहंगा जो है ना एकदम सदा बाहर वाला लहंगा है, कभी भी आप इसको पहनिए बहुत सुंदर लगता है। और यहाँ पर देखिए ये पीछे सोनम तैयार हो रही है, मैं तैयार हो चुकी हूँ। संगीत में तैयार होने पर अच्छा लगा, बस एक से दूसरा होता है ना तो तैयार होने में तो अच्छा लगता है, मतलब सामने वाला हमें बता देता है कि हम कैसे लग रहे हैं, लेकिन जब भी अकेले तैयार होती हूँ कुछ समझ में नहीं आता है। तो बस संगीत के लिए हम लोग तैयार हो गए हैं, बस अब निकलने वाले हैं। और रात के समय का संगीत था, हल्दी संगीत साथ में ही थे, मतलब पहले हल्दी हो गई थी उसके बाद शाम को संगीत था। तो मैं कोई डांस वगैरह नहीं करने वाली हूँ।
मुझे ज़्यादा डांस वगैरह आता भी नहीं है, ऐसे ही मटकना आता है, ज़्यादा डांस वगैरह मैं नहीं कर पाती हूँ। मेरी कोई प्रिपरेशन भी नहीं थी डांस की तो मैं डांस वगैरह नहीं करूँगी। बाकी जिन लोगों ने प्रिपरेशन करी वो लोग डांस करेंगे। भाई भाभी जो है दोनों डांस करने वाले हैं, आप लोगों को थोड़ा सा दिखाऊँगी।
भी साथ ही लूँगा थोड़ा वेट तो कर ले बेबी तारों से मांग भरूँगा।
ये है चकिया पर हल्दी पीसने की रस्म। तो हम दोनों बहनें जो है ना चकिया पे हल्दी पीस रहे हैं और इस हल्दी को पीसने में बहुत ज़्यादा मशक्क़त लगी है। मतलब इसका जो ऊपर का आप देख रहे हो ना लकड़ी का जिसको हम घुमा रहे हैं, इतनी बार निकला है कि ज़रा सी हल्दी पीसने में हमारी हालत ख़राब हो गई थी। मतलब हम दोनों ही परेशान हो गए थे। बार बार इसका डड़ा निकल रहा था और हमें बार बार पीसने में बड़ी दिक्कत हो रही थी, लेकिन हमने पीस ली दोनों की मतलब बड़ी मेहनत लगी है, बिकट वाली मेहनत इस चक्की में लगी है। इसमें भी नेक चार ये होता है, हमें शगुन दिया जाता है, दोनों बहनों को शगुन भी मिलाता है। इसके बाद जो है ना, ये जो साथ में मेरी बहन बैठी हुई है ना, ये ताई की बेटी है, मुझसे छोटी है। तो मैं तो अपनी मम्मी पापा की जो है ना, एक भाई बहन ही है हम लोग, ये ताई की, ताई जी की बेटी है और ये शादी जो है ना, चाचा की बेटी की शादी है। तो आप लोगों को कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा, आप लोग पूछोगे, दीदी, आप क्या, आप तो अकेले हो, ये दूसरी बहन कहाँ से आ गई? तो मैंने आपको स्पष्टता से बता दिया मतलब ऐसा ऐसा है। आज है मंडप और मंडप के दिन जो है ना, सभी लोग मेहंदी लगा रहे हैं ताकि तीन चार दिन जो है ना अच्छा सा कलर रहे। मैं पहले ही लगवा लिया था मैंने मेहंदी का, क्योंकि फिर जो है ना टाइम नहीं मिल पाता हौच पौच भागा दौड़ी तो उससे जो है ना मैं एकदम फ्री हो गई हूँ। मेहंदी मेरे हाथों में पहले ही लग चुकी है तो मैं जो है ना यहाँ पर जहाँ इस, जिस मैं मंडप करता है ना, उसको यहाँ पर थोड़ा सा डेकोरेट कर रही हूँ। और देखिए किस तरह से सब भाई अपने अपने हाथों में जो है ना मेहंदी लगाने में जुटे हुए हैं। सबको अपनी अपनी पड़ी हुई है कि मैं सबसे ज़्यादा सुंदर दिखूं। शादियों में अक्सर यही होता है कि सबको यही लगता है कि सबसे ज़्यादा सुंदर तो मुझे ही दिखना है। और यहाँ पर जो है ना पंडित पंडित जी जो है ना गाड़ रहे हैं, यहाँ पे मंडप गाड़ रहे हैं। सभी लोग बड़े बूढ़े यहाँ पर बैठे हुए हैं, सब बता रहे हैं कि इसमें क्या क्या रखा है क्या क्या नहीं रखना है, सब कुछ जो है ना बता देते हैं। यहाँ पर जो है सालनी है, सभी के पैर वगैरह हमारे छुए जाते हैं तो सब लोग पैर वगैरह छूते हैं। तो ये सभी लोग हैं। और इसके, इसमें भी जो है ना नेक दिया जाता है, जो कि चाची पंडित जी को देने वाली हैं। सारी चीज़ों को मैंने रिकॉर्ड किया है। बात आप लोगों के भी यहाँ पर भी ये फ़ंक्शन होते होंगे। रिकॉर्ड मैंने इसलिए किया है, ये सारी चीज़ें जो है ना एक यादें होती हैं। जब वो सालों बीत जाते हैं ना, उसके बाद जब हम इन सारी चीज़ों को देखते हैं तो बड़ी मतलब खुशी होती है देखकर। और ये चीज़ बताए मैंने बहुत महसूस की है। जब मैं पुराने वाले घर से नए वाले घर में आई हूँ और जब भी मुझे अपने पुराने वाले घर की याद आती है तो मैं पुराने वाले वीडियोस देखती हूँ। तो ये सारी चीज़ पता है क्या एक मेमोरीज़ है जो कि हमारे दिमाग से, दिल से कभी दूर ही नहीं होती। खुशियों को हमेशा समेट कर रखना चाहिए। तो इस सारे पलों को जो है ना मैंने एकदम समेट कर कैमरे में बंद करके यूट्यूब पर जो है ना इसको सेव कर दूँगी। आप सभी लोग जो है ना इस चीज़ों को हमेशा एंजॉय करोगे और मैं भी इस चीज़ को जीऊँगी। तो ये सारी चीज़ें जो है ना मेरी ज़िंदगी की मेमोरीज़ हैं, इनको मैं बहुत संभाल के जो है ना रखने वाली हूँ। इस शादी में हमने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया है मतलब बिंदास होकर डांस किया है, बिंदास होकर, डांस आता नहीं है लेकिन बिंदास होकर ऐसे ही किया है और खूब ज़्यादा मज़ा मस्ती की है। इस तरह से जो है ना मंडप गाड़ा जाता है, उस जो डिब्बा था ना उसके अंदर स्वास्थ्य वगैरह बना दिया, इस तरह का मंडप होता है जो कि आपको ईजिली मार्केट में मिल जाता है। पहले के ज़माने में तो लोग जो है ना गाँव में जो है ना बनाते थे इसको, लेकिन अब तो मार्केट में मिल जाता है। मिट्टी में इसको देखिए इस तरह से दबा दिया जाता है। इसी के लड़के लड़कियाँ जो है ना फेरे वगैरह होते हैं, लेकिन लड़के के यहाँ पे भी मंडप करता है, इसके हम लोग नेक चार नेक चार वगैरह करेंगे। और फूफा और फूफा को और जीजा को जो है ना हल्दी लगाई जाती है जब वो मंडप गाड़ते हैं। तो पंडित जी देखिए अब ये लोग क्या है, हाथ जो है ना पंडित जी के ऊपर पहुंच रही थी तो उनने उनके हाथ उनकी साड़ी से जो है ना पहुंच दिए हैं। और यहाँ कलश लगुन का कलश वगैरह रख दिया है, इसको भी हम डेकोरेट करेंगे। यही सारे नेकचार होते हैं, छोटी छोटी रस्म रिवाज होते हैं जिनमें हमारा पूरा पूरा दिन जो है ना चला जाता है। काम कोई नहीं था घर में, लेकिन नेकचारों में जो है ना पूरा दिन पता है ऐसे ही बीत गया, पता ही नहीं चला कि कब सुबह हो रही है कब शाम हो गई है। आज फाइनली जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, आप लोगों तक ये वीडियो पहुँचाऊँगी तब तक शादी जो है ना हो चुकी है। और अब पता चल रहा है मतलब कितना सूना सूना घर हो जाता है। नेक चारों में जो है ना बड़े मज़े आते हैं। सा, सारे रिश्तेदार हमारे मिलने जुलने वाले जिनसे हम बरसों से नहीं मिले हो, वो सारे रिश्तेदार जब हमसे मिलते हैं तो खूब अच्छा लगता है। तो बस देखिए सभी के चेहरे पर देखिए कितनी स्माइल है, कितनी खुशी है, सभी लोग बरसों बाद जो है ना मिलते हैं।
ले भैया, अरे तू तो आराम से।
ये थी घूरा पूजने की रस्म। तो घूरा पूजने के बाद जो है ना मंडप के नीचे सारे बच्चों को खाना खिलाया जाएगा, लड़की लड़कियों को जो कि कुंवारे बरुआ इन्हें बोला जाता है। और खाना खाने के बाद उनको दक्षिणा दी जाएगी। इसके बाद सभी लोग दूल्हा दूल्हा दूल्हे की माँ और सभी रिश्तेदार वगैरह जो भी है ना सब लोग खाना खाएंगे। तो इस तरह से ये रहता है। इसके बाद होगा भात की रस्म। तो आपको थोड़ा सा मैं भात की रस्म भी दिखाऊंगी। जैसे भात की रस्म शुरू हो गई है, मैंने यहाँ पर सिर पर कलश रखा है। कलश में जो है ना कुछ भी जो है ना दक्षिणा वगैरह डाली जाती है। तो ये देखिए ये है दुल्हन के दूल्हे के मामा हैं, तो ये जो है ना भात की रस्म करते हैं। हमारे यहाँ बरसों से ये रस्म होती चली जा रही है, बहुत शगुन होता है। छोटी छोटी चीज़ें, पता है रस्म रिवाज क्या होते हैं, आप ज़रा गहराई से सुनिए।
रस्म रिवाज इसलिए बनाए गए हैं ताकि आपके जो अपने हैं आपसे जुड़े रहें। मामा की रस्म, बुआ की रस्म, बहन की रस्म आपको अप, आपको जो है ना अपने परिवार से जो है ना ये रस्में जोड़ती हैं। वरना शादी तो केवल दूल्हा दुल्हन से ही की जाती है, लेकिन ये रस्में रिवाज इसीलिए हैं ताकि आपको अपनों से जोड़े। आपके यहाँ चार लोग आए जो कि आपके अपने हैं।
पतली कमरिया। डांस करेंगे रात में। ठीक है?
और ये है, ये हो रहा है फ़ोटो सेशन। सभी लोग मिलजुल कर जो है ना दूल्हे के साथ फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। ये दूल्हे की भाभी, बहनें, सब लोग बिंदास होके अपने पीले पीले और मेहंदी से रचे हुए हाथों को अपने दिखा रहे हैं। और बस इसी तरह का आज का दिन था। पूरा दिन जो है ना इसी तरह से निकला है, नाचते गाते और ये बूढ़ी अम्मा हम जो आप सभी लोग देख रहे हैं, ये है हमारी बुआ दादी जो कि बहुत अच्छा डांस करती है। ढोलक बजते ही जो है ना इनके पैर थरकने लगते हैं। बहुत अच्छी एनर्जी है जो है ना इनके पास है। इतनी उम्र पे अगर हम हुए तो शायद कुछ कर ही ना पाएँगे, लेकिन इनके अंदर बहुत एनर्जी है। इनको देखकर मतलब अपने आप में लगता है कि नहीं, हमारे अंदर भी ये एनर्जी होनी चाहिए। आज के लिए।